बिग बॉस 12 हमें आने से पहले अपने ही पिता की डर्टी पिक्चर की हीरोईन थी जसलीन ये रहा सबूत सल्मान खान के विवादों से भरे रियलेटी शो बिग बॉस 12 का जबरदस्ता अगाज हो चुका है शो में कंटे स्टेंड्स के तोर पर आए 65 साल के भजन समराट अनूप जलोटा और उनकी 28 साल की होट गलत प्रेंड जसलीन के रिष्टे पर सोशल मीडिया से लेकर हर तरफ तरह की बाते हो रही हैं इनके रिष्टे पर तरह मिम्स, शायरी और जोक्स बन रहे हैं बिग बॉस प्रीमियर के दोरान जब अनूप और जसलीन ने जैसे ही स्टेज़ पर सल्मान खान के सामने ये खुलासा गिया कि वो पिछले तीन साल से जसलीन के साथ रिष्टे में हैं तब हर कोई दंग रह गया पहले ही दिन बिग बॉस कंटे स्टेंट्स ने ही अनूप और जसलीन के प्यार की सच्चाई पर सवाल कर दिये तो वहीं घर से बाहर भी 65 साल के अनूप और 28 साल की जसलीन के रिष्टे पर कई सवाल ख़ड़े की डा रहे हैं जसलीन के पिता केसर भी इस रिष्टे को नकली ही बता रही है लेकिन क्या आपको पता है कि जसलीन एक सिंगर होने के साथ साथ एक एक ट्रेस भी है खास बात ये है कि जसलीन अपने ही पिता केसर मतारों द्वारा बनाई गई फिल्मों की हीरोईन है दरसल जसलीन के पिता एक फिल्म मेकर हैं जुन्होंने कई फिल्में बनाई हैं ये फिल्में ऐसी वैसी फिल्में नहीं बलकि एडल्टी एसो फिटपॉन फिल्में हैं दो हजार तेरह में केसर ने फिल्म The Dirty Relations नाम की फिल्म बनाई थी जिसकी शुरुवाती जसलीन के बुर्ड एंड सेक्सी डांस से होती है जिसमें वो अपनी होट बॉड़ी एक सब पोज करती नजर आती है खास बात ये है कि जिस आइटम सांग लवगे में जसलीन ने दडर्डी रिलेशन में अपनी से कसी अदाएं दिखाई दी थी उसी गाने के साथ उन्होंने सल्मान खान के सामने बिग बॉस बारा के मंच पर धमाकेदार इंट्री ली साल 2016 में जसलीन मथारू के साथ उनके पिता केसर ने एक और फिल्म बनाई जिसका नाम दडर्डी बॉस था दडर्डी बॉस भी दडर्डी रिलेशन ही एक एडल्ट फिल्म थी इस फिल्म में जसलीन ने काफी बॉल्ड सीन्स दे थे और उनके अपोजिट अनुपम खेर के भाई राजू खेर दिखाई दिये थे ये भी पता चला है कि जसलीन का भाई कवनवल जीत सिंग मतारू भी एक्टर और प्रोडियूसर है जो अपने पिता का फिल्मों में सहियो करता है देखिए जसलीन की डर्टी पिक्चर्ज के ये ट्रेलर